नमस्कार दोस्तों, कणाद अकेडमी में आपका पुनः स्वागत है। हम उपनिषद पे चर्चा कर रहे हैं तो उपनिषद में भी हम ईशावास्य उपनिषद पे हमारी चर्चा चल रही है। पिछली कक्षा में हमने ईशावास्य उपनिषद का जो प्रथम मंत्र था ईशावास्यमिदम सर्वम, उस पर चर्चा की। उसके बाद हमने कुर्वन्नेवेह कर्माणि, इसके साथ उसका संयोग करके उस अर्थ को समझा। आज हमारा चर्चा का जो विषय है, असूर्या नामते लोकाः अंधेन तमसावृताः तांस्ते प्रत्याभिगच्छन्ति ये के चात्महनो जनाः। तो उपनिषदकार कहते हैं कि आत्महनो जनाः, आत्महनन करने वाले जो लोग हैं, आत्महनन शब्द इसका विशेष शब्द है आपका। आत्महनन मतलब स्वयं को निर्मित करने वाले जो गुण हैं या आत्मा का विकास करने वाले जो गुण हैं, उनका न पालन करने वाले जो लोग हैं, उसको आत्महनन लोग कहे जाते हैं। तो आत्मा के लिए उपयुक्त गुण कौन कौन से आपके? जैसे यम नियम की चर्चा आती है आपकी, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, लोगों की रक्षा करना, दया, हाँ, दक्षिणा, आर्द्रता, सरलता, ये सब जो अच्छे अच्छे गुण हैं, ये सब आत्मिक विकास के लिए गुण माने जाते हैं। तो जो व्यक्ति इनका पालन नहीं करता उसको कहते हैं वो आत्महनन है। तो आत्मा का हनन करने वाले जो लोग हैं वे किन लोगों को प्राप्त होते हैं? तो उपनिषदकार कहते हैं वे असुरिया नाम के जो लोग हैं उनको प्राप्त होते हैं। असुर मतलब असुर भाव से युक्त, जैसे आप लोगों ने भी सुना होगा एक देव होते हैं, एक असुर होते हैं। तो देव जो कि अच्छे होते हैं, जिनमें देने की प्रवृत्ति होती है, जो सुखी होते हैं, जो लोगों का भला करते हैं। असुर लोग जो कि बुरे लोग माने जाते हैं, जो कि दुख से युक्त रहते हैं। तो जो ऐसे जो लोग हैं जो कि आसुरी भाव से युक्त हैं, उन लोगों को प्राप्त होते हैं। और उन लोगों की विशेषता क्या बताई? अंधे न तमसावृता, जो अंधकार युक्त है। अंधकार जो प्रतीक आपका दो का प्रतीक माना जाता है, अंधकार आपका अज्ञान का प्रतीक माना जाता है और अंधकार आपका दुख का प्रतीक माना जाता है। तो ऐसे लोग जहाँ पर अज्ञान ही अज्ञान भरा हुआ है, जहाँ पर दुख ही दुख भरा हुआ है, ऐसे जो असुरिया नाम के लोग हैं उन लोगों को प्राप्त होते हैं। कौन? आत्म का हनन करने वाले। तो जो भी इस संसार में जीते हुए व्यक्ति, जैसे बचपन से लेकर मृत्यु पर्यंत हम अपना जीवन यापन करते हैं, उस जीवन यापन की प्रक्रिया में हम कर्म तो करते हैं, लेकिन इस प्रकार के कर्म करते हैं कि जो शरीर को तो पुष्ट करते हैं लेकिन आत्मा का हनन करते हैं। तो ऐसा कर्म करने के पश्चात जब हमारी मृत्यु होगी, प्रत्यय होगा हमारा, इस मृत्यु के पश्चात हम किन लोगों को प्राप्त होंगे? असुरिया नाम के लोग। तो कोई लोक ऐसा नहीं है कि संसार में कोई दूसरा लोक है, ऐसा लोक नहीं। लोक मतलब हम इस प्रकार की योनियों को प्राप्त होंगे जो दुख से भरी हुई है, अज्ञान से भरी हुई है, जहाँ सुख का लेश मात्र भी नहीं है या बहुत कम सुख है, तो इस प्रकार के लोगों को प्राप्त होते हैं। आत्महनन के बारे में भी हमारे जो अलग अलग शास्त्रकार हैं वो कहते हैं कि अपने आत्मिक विकास करना ही आपका सबसे प्रमुख लक्ष्य है। तो उस लक्ष्यों की प्राप्त करने के लिए अगर आपको कितना भी कष्ट सहन करना पड़े, वो प्रारंभ में कष्ट लगता है। और वो कष्ट भी क्यों लगता है? क्योंकि हमारे जो संस्कार होते हैं, वो संस्कार हमारे रजस और तमस से आवृत होते हैं, अज्ञान वाले होते हैं। कि मान लो कोई व्यक्ति है, किसी व्यक्ति के अच्छे कर्म करने के संस्कार है, पढ़ने के अच्छा लगता है उसको, तो उसको पढ़ने में दुख नहीं होता, उसको दुख नहीं हो। पढ़ने में दुख किसको होता है? जिसके पढ़ने के संस्कार नहीं होते। तो चूंकि हमारे संस्कार के विपरीत कार्य हो रहा है, इस कारण से हमें दुखदायी लगता है, उस कर्म में दुख नहीं है। तो हमें अगर उस कर्म को करते रहेंगे करते रहेंगे, क्योंकि करना अनिवार्य है, अगर नहीं करेंगे तो हम आत्मा का हनन करने वाले माने जाएंगे। हमारे शास्त्रों में कहा है कि त्यजेदेकम कुलस्यार्थे ग्रामस्यार्थे कुलम त्यजेत, ग्रामम जनपदस्यार्थे आत्मार्थे पृथ्वीं त्यजेत। कि अगर कोई ऐसी परिस्थिति आती है कि अगर गांव की कुल की अगर हानि हो, तो कुल का अगर विकास होने में अगर स्वयं की हानि हो रही हो, किसी एक व्यक्ति की हानि हो रही हो, शारीरिक दृष्टि से बात की जा रही है ये, तो उस कुल के लाभ के लिए उस एक व्यक्ति की जो हानि है वो स्वीकार्य है, क्योंकि हमारा बड़ा लाभ करना है। अगर किसी गांव का लाभ करना, उस गांव के लाभ के लिए किसी कुल की हानि हो रही हो, तो गांव कुल से काफ़ी बड़ा है, तो वो कार्य कर लेना चाहिए। ऐसी जनपद की दृष्टि से गांव की हानि को स्वीकार किया जा सकता है। लेकिन एक बात जो सबसे महत्वपूर्ण अंत में जो कही शास्त्रकार ने कि आत्मार्थे पृथ्वी त्यजेत, अगर आत्मिक विकास करना हो, मतलब स्वयं के गुणों का विकास करना हो, तो अगर उसके करने के लिए अगर पूरा पृथ्वी भी छोड़नी पड़े तो छोड़ दो, मतलब आत्मा का हनन नहीं करना है, मतलब अपने स्वयं के विकास का। स्वयं का विकास क्या? स्वयं का विकास शारीरिक दृष्टि से नहीं, आत्मा जो हमारा है उसमें सत्य, अहिंसा, अस्तेय इत्यादि गुणों की आवश्यकता है, दया की, सरलता की, नैतिकता की। तो उन गुणों के विकास के लिए अगर पूरी पृथ्वी को भी छोड़ना पड़े तो वो छोड़ देना चाहिए। ये आत्मा का विकास है। और उसका आत्महनन उसका विपरीत हो जाएगा। जो व्यक्ति असत्य का पालन करता है, हिंसा करता है, लोगों को दुख देता है, भ्रष्टाचार करता है, नैतिकता की हानि करता है, ये सब आत्मा का हनन है। अगर आत्मा का हनन अगर हम कर रहे हैं संसार में जीवन जीते हुए, तो हमारा जो जीवन जीने के बाद जो अगला जो जन्म होगा या आगे जो हम जाएंगे, उस जन्म में तो दुख प्राप्त करेंगे ही, लेकिन अगले जन्म में हम किन लोगों को प्राप्त करेंगे? असूर्या नाम के लोग, जो कि हमारे दुख और अज्ञान से निरंतर भरे हुए हैं, वहाँ सुख का कोई लेश मात्र भी नहीं है। तो उपनिषदकार क्या कहते हैं कि हमें आत्महनन नहीं बनना है, आत्मा का हनन कर नहीं बनना है, हमें आत्मिक विकास पे भी ध्यान देना है। जैसे हम शरीर के विकास के लिए इतना ध्यान देते हैं, हाँ, जो भी हम क्रियाएं करते हैं, खाना खाते हैं, आ, मकान आदि के लिए प्रयास करते हैं, या पैसे धन जो भी हम कुछ कर रहे हैं वो शरीर के विकास के लिए है, उतना ही एक विकास, उससे भी ज़्यादा विकास के लिए हमें समय देना चाहिए आत्मिक विकास के लिए, जिससे हमारा आगे का जो जीवन है और वर्तमान जो जीवन है वो संपूर्ण सुखमय हो सके और दुख की अत्यंत निवृत्ति हो सके। उसके पश्चात आगे के जो मंत्रों की चर्चा है वो हम अगली कक्षा में करेंगे। आज की चर्चा में हम इतना ही रखते हैं। ओम।
छः सात मिनट का हुआ होगा।
हम्म, छः।